सर, आज आम आदमी पार्टी की द्वारा जो पत्रकार वार्ता आयोजित की गई है, किस विषय को लेकर की गई है?
जी, ये पत्रकार वार्ता उनतीस तारीख को ब्रह्म सरोवर कुरुक्षेत्र में समय 11 बजे श्री अरविंद केजरीवाल जी, आम आदमी पार्टी के संयोजक, हरियाणा के विकास के लिए अब बदलेगा हरियाणा और हरियाणा में भी केजरीवाल का आगाज करने कुरुक्षेत्र पहुँच रहे हैं। पूरे प्रदेश की रैली है ये। रैली की तैयारियाँ हमारी चल रही हैं। जगह हमने फाइनल कर लिया है। पूरे प्रदेश में पार्टी के वरिष्ठ पदाधिकारी, कार्यकर्ता साथी सभी गांवों में जाके, कस्बों में जाके, मोहल्लों में जाके, शहरों में, बाजारों में सबको न्योता देने का काम कर रहे हैं और लगभग लगभग हम पूरे प्रदेश में आमंत्रण दे चुके हैं रैली में आने का।
सर, उनतीस मई का दिन है, रविवार का दिन है, ऐसे में इस रैली को लेकर क्या व्यवस्थाएँ की गई हैं, क्या लगभग कितने लोगों के आने का अनुमान है?
जी, रविवार का दिन तो इसलिए चयनित किया गया है कि रविवार के दिन ज़्यादातर लोग अपने ऑफिस से वगैरह से फ्री रहते हैं, अपने और कामों से, तो उनके पास समय रहता है। चूँकि ये पूरा हरियाणा प्रदेश का मुद्दा है, हरियाणा की बदहाली का मुद्दा है, हरियाणा की बेरोजगारी का मुद्दा है, हरियाणा में फैलते हुए भ्रष्टाचार का मुद्दा है, स्कूलों की दुर्व्यवस्था का मुद्दा है, हॉस्पिटलों के खस्ता हालात का मुद्दा है, युवा वहाँ पे आत्महत्या कर रहा है, बेरोजगारी पूरे देश में हरियाणा में सबसे ज़्यादा है। और इस सब को देखते हुए चूँकि अरविंद केजरीवाल जी भी हरियाणा के रहने वाले हैं, माननीय प्रभारी डॉक्टर सुशील गुप्ता जी भी हरियाणा से हैं, जिस तरह से बदलाव दिल्ली में आया, जिस तरह से बदलाव पंजाब में हो रहा है, हरियाणा का भी उतना ही हक है कि वहाँ भी बदलाव आए, व्यवस्था परिवर्तित हो, सम्मान पूर्वक जीने का अधिकार हरियाणा की जनता को भी मिलना चाहिए। उसी आवाज़ को बुलंद करने अरविंद केजरीवाल जी उनतीस तारीख को ब्रह्म सरोवर पहुँच रहे हैं।
आंकड़े का अनुमान है सर, लगभग कितने लोगों के आने के अनुमान है?
आज तक के इतिहास में पहली बार ऐसा देखा गया है कि किसी भी राजनीतिक पार्टी के लिए जिस प्रकार से एक तरह से गाँव का गाँव उमड़ पड़ा है, पूरा शहर का शहर, कस्बा का कस्बा, वार्ड का वार्ड चल पड़ा है आम आदमी पार्टी परिवार का हिस्सा बनने के लिए, ऐसा पहली बार देखा जा रहा है। तो ये उनतीस तारीख को ही पता चलेगा कि लाख होंगे, दो लाख होंगे, तीन लाख होंगे। इस मुहिम में जो तेजी आई है, जो एक बयार चली है, जो एक आंधी चली है, जो इंकलाब आया हुआ है, अंदाजा नहीं लगाया जा सकता कि ब्रह्म सरोवर पार्क पे कितने लोग हो जाएँगे। हाँ, ये बात जरूर है कि हम सबने सर्वे के आधार पे पूरे इस कुरुक्षेत्र में जो सबसे ज़्यादा फैलाव वाली जगह थी, बड़ी जगह थी, एरिया के हिसाब से भी, सुविधा के हिसाब से, पब्लिक फैसिलिटी के हिसाब से भी। चूँकि सूर्य ग्रहण के दिन वहाँ लगभग 10 से 12 लाख लोग इकट्ठा हो जाते हैं, तो अनुमान के तौर पे कि चाहे पूरे हरियाणा से कितने लोग भी आए, उनकी व्यवस्था में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, उनकी पब्लिक फैसिलिटी में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। इन सब बातों का ध्यान रखते हुए हमने उस सरोवर का चयन किया है। अंदाजा यही है कि ये एक ऐतिहासिक रैली होगी और जिसका अभी अंदाजा लगा पाना मुश्किल है।
पानी इस समय मुद्दा बना हुआ है, भले ही एस वाई एल को दिल्ली और हरियाणा के मुख्यमंत्रियों के बीच में जैसे पानी को लेकर बहस हो रही है, गर्मी का, भीषण गर्मी का मौसम है, भीषण गर्मी में ही रैली आयोजित की गई है, ऐसे में लाखों लोगों के अगर आने का अनुमान है तो उनके पीने के पानी की क्या व्यवस्था की गई है?
बिल्कुल, पानी के, पीने के पानी की व्यवस्था बोतलों के माध्यम से और हम छबील के माध्यम से, टैंकर्स के माध्यम से, अपने स्वयंसेवी जो हमारे पार्टी के कार्यकर्ता के जो साथी हैं उनके माध्यम से पानी की व्यवस्था, बैठने की व्यवस्था, छाए की व्यवस्था और कूलिंग सिस्टम की व्यवस्था बेहतर देने का प्रयास कर रहे हैं।
बदलाव रैली आयोजित की जा रही है, 2024 टारगेट है हरियाणा में सरकार बनाने का, ऐसे में जून और अगस्त माह में निकाय चुनाव और पंचायत चुनाव संभावित हैं, तो हम मान सकते हैं कि पार्टी इस बार सिंबल पर चुनाव लड़ेगी, क्योंकि बदलाव की शुरुआत स्थानीय और पंचायत चुनावों से देखी जाएगी।
बिल्कुल, हमारी आंदोलन से निकली हुई आम, आम आदमी पार्टी है। इसमें सभी लोग क्रांतिकारी विचारधारा के हैं, ईमानदार विचारधारा के हैं, देशभक्ति की विचारधारा के लोग हैं। निश्चित रूप से जो ये भ्रष्टाचार फैला हुआ है, भाई भतीजा बात फैला हुआ है, इसमें बदलाव आना चाहिए। ना तो हमारा 2024 टारगेट है और ना ही 2000 हमारा उनतीस टारगेट है। हम सरकारों से यही अपील करते हैं कि जो दुर्व्यवस्था पूरे प्रदेश की और देश की हुई है इस भाजपा शासित काल में, इसमें बदलाव लाने का काम करें। सत्ता पाना हमारा कोई उद्देश्य नहीं है, व्यवस्था परिवर्तन हमारा उद्देश्य है।
तो सर धर्म नगरी को ही क्यों चुना गया?
मुझे लगता है कि एक निष्पक्ष स्थान है, जैसा कि इतिहास गवाह है, और कुरुक्षेत्र एक धर्म नगरी है, तो सत्य की आवाज़ उठाने का इससे बेहतर हरियाणा प्रदेश में और कोई दूसरी जगह नहीं हो सकती है, इसलिए इस जगह का चयन किया गया है कुरुक्षेत्र।
जिस शहर में रैली है, दो दिन पहले रैली के संबंधित बोर्ड लगाए गए हैं, बोर्ड कई जगह फट गए हैं और ये एक बड़ा विवाद बनता जा रहा है, कहीं ना कहीं विपक्ष के पर आरोप लगाए जा रहे हैं, कहीं ये भी चर्चा है कि कुछ आ, अपने ही लोग कुछ ऐसा तो नहीं कर रहे।
देखिए, हर अच्छे अनुष्ठान में हर अच्छी आहुति देने वालों के बीच कठिनाइयों का सामना हमेशा करना पड़ा है। इन सारी परेशानी और कठिनाइयों का सामना करने के लिए आम आदमी पार्टी के पदाधिकारी, आम आदमी पार्टी, आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता निरंतर तैयार हैं। वो जितना फाड़ना चाहें वो फाड़ें, वो अपनी नियति का परिचय दें। हम सम्मान पूर्वक दोबारा से लगाएंगे, वो सौ फाड़ेंगे, हम एक हज़ार लगाएंगे, वो एक हज़ार फाड़ेंगे, हम दो हज़ार लगाएंगे। तो हमारा काम है हम अपना संदेश पहुंचाना, उनका काम है अव्यवस्था फैलाना, भाई जो यहाँ पे जातीय और मजहब के नाम से लड़ाना, धर्मों के नाम से लड़ाना, विभाजित करना, ये उनका अपना काम है, हम अपना काम करेंगे। हम काम की राजनीति कर रहे हैं, हम स्कूल और अस्पताल सुधार रहे हैं। वो अगर बैनर फाड़ के कोई ऐसा मैसेज देना चाहें तो वो अपना डर का माहौल पैदा करें, वो उनकी नियति है। आम आदमी पार्टी काम पे विश्वास करती है, वो फाड़ते रहें, हम लगाते रहेंगे।
रैली का सर समय क्या है, कितने बजे का रखा गया और कब तक चलेगी?
जी बिल्कुल, 11 बजे का समय निश्चित है और इसी के आसपास माननीय अरविंद केजरीवाल जी आ जाएंगे। माननीय प्रभारी अपना इस प्रदेश के डॉक्टर सुशील गुप्ता जी हैं, उनका भी आना हो जाएगा और पूरा प्रदेश का नेतृत्व, शीर्ष नेतृत्व, कार्यकर्ता साथी पूरे इच्छा शक्ति के साथ जिनकी जितनी क्षमता है वो पूरा अपना योगदान देने के लिए और ऐतिहासिक रैली जो बनाने का पूरा अपना पार्टी प्रयास कर रही है। पार्टी का जो सेंट्रल लेवल पे शीर्ष नेतृत्व है वो भी लगा हुआ है, जो प्रदेश लेवल का शीर्ष नेतृत्व है वो भी काम कर रहा है। तो ऐसी उम्मीद की जा सकती है कि हरियाणा में ये दशकों में शायद कभी ये पहली ऐसी रैली होगी और सफल रैली मानी जाएगी।
इस रैली में क्या पंजाब मंत्रिमंडल से या दिल्ली मंत्रिमंडल से कोई नेताओं के या मुख्यमंत्री पंजाब के भी आने की संभावना है?
नहीं, चूंकि ये दिल्ली हरियाणा प्रदेश की रैली है तो सिर्फ केजरीवाल जी यहाँ पे मुख्य अतिथि के रूप में होंगे, बाकी सब हरियाणा प्रदेश के ही आम नागरिक होंगे, किसान होंगे, नौजवान होंगे, युवा साथी होंगे, समाज सेवी संस्था के लोग होंगे, जो भी इस देश को दुनिया का नंबर एक देश देखना चाहते हैं वो सभी साथी होंगे।
जिस प्रकार इतने दिनों से प्रचार प्रसार चल रहा है, चाहे पार्टी के जिलाध्यक्ष हों, विशाल कुब्बड़ जी उत्तरी जोन के उपाध्यक्ष हैं, लगातार आपकी टीमें जनता के बीच में जा रही हैं, निमंत्रण दे रही हैं, क्या जनता इस आपके निमंत्रण के साथ साथ आपको अपनी समस्याएं बता रही हैं, दुखड़ा रो रही हैं, कहीं ना कहीं जनता परेशान है, बदलाव चाहती है, कैसा रिस्पॉन्स मिल रहा है जनता का?
देखिए, सारी की सारी जो दिक्कतें हैं, सारी परेशानियां हैं, आम आदमी पार्टी का मुद्दा ही इस व्यवस्था परिवर्तन का है। बहुत ही त्रस्त है हरियाणा प्रदेश की जनता, उनकी बहुत सारी परेशानियां हैं, रोजगार को लेके हैं, भ्रष्टाचार को लेके हैं, इलाज और दवाई और पढ़ाई को लेके हैं। तो वहाँ एक सम्मान के रूप में, एक आशा के रूप में आम आदमी पार्टी और आम आदमी पार्टी का कार्यकर्ता देखा जा रहा है। शायद यह उम्मीद उनकी एक आस बनी हुई है कि हाँ, कोई है ऐसी ईमानदार पार्टी जो ईमानदारी से सबको समान अधिकार देने का काम करेगी।
इस रैली में सर कोई बड़े चेहरे भी हैं जो पार्टी में शामिल होंगे, जिन्हें मंच पर पब्लिक के सामने शामिल कराया जाएगा? कोई कारवां ऐसा भीड़, कोई बड़े नाम बड़े चेहरे, क्योंकि चर्चा है कि कोई बड़े नाम बड़े चेहरे स्टेज पर आम आदमी पार्टी का दामन साफ थाम सकते हैं केजरीवाल जी के नेतृत्व में।
देखिए, आप मीडिया के बंधु हैं और आप चौथे स्तंभ हैं और आप भी, मैं समझता हूं कि चाहे किसी भी विचारधारा से हो, ईमानदारी आप भी पसंद करते हैं, सबको रोजगार मिले ये भी आप पसंद करते हैं, महंगाई दूर हो ये आपकी भी शायद चाहत होगी। तो मैं समझता हूं कि आम आदमी पार्टी में खास कोई नहीं है, जो खास है वो भी एक आम आदमी है, जो आम है वो यहाँ सबको बराबर का दर्जा दिया जाता है। किसी मंत्री, विधायक, पूर्व मंत्री, उनकी क्षमता हो, उनकी योग्यता हो, सबसे पहले उनकी योग्यता होनी चाहिए।
कि वो ईमानदार हैं, देश के लिए कुछ करना चाहते हैं, उनकी कोई खराब छवि नहीं है, भ्रष्टाचार में लिप्त नहीं है, करप्शन में कहीं नहीं है, करप्ट नहीं है, क्रिमिनल केसेज नहीं है। ये सारी चीज़ों के आकलन के हिसाब से हम किसी को आमंत्रित करते हैं या किसी को भी आम आदमी पार्टी का सदस्य बनाते हैं। ये पहले जान लेते हैं कि उसकी छवि अच्छी है, उसकी विचारधारा को भी जानने की कोशिश करते हैं। उसमें लगता है कि देश बदलने या देशभक्ति की कोई विचारधारा है, ऐसे लोगों को हम आम आदमी पार्टी का हिस्सा बनाते हैं। तो आम आदमी पार्टी में कोई बड़ा छोटा खास ओहदेदार ऐसा कोई मायना नहीं है। हमारे आकलन, हमारे मापदंड, हमारा मूल्यांकन सभी के लिए एक जैसा है।
धन्यवाद।
लोगों के लिए बैठने की क्या व्यवस्था, कितनी कुर्सी?
हजार लगा रहे हैं, पचहत्तर हजार कुर्सियां लगा रहे हैं और कुछ हम बैकअप भी कुर्सियों का रखेंगे, अगर आवश्यकता पड़ी तो और भी लगा देंगे। पूरा एरिया जो बैठने का है वो हम सीलिंग से कवर कर रहे हैं, कुर्सी की व्यवस्था कर रहे हैं। उसके अंदर हम पानी वाले जो कूलर होते हैं, कूलिंग सिस्टम भी लगा रहे हैं, पानी की छबील लगा रहे हैं, पानी के स्टॉल लगा रहे हैं और हमारी पार्टी के ही बहुत सारे स्वयंसेवी जो अपनी इच्छा से पार्टी के लिए सेवा करना चाहते हैं वो खुद के ऊपर पानी की व्यवस्था भी कर रहे हैं। तो सुविधा के हिसाब से देखा जा रहा है कि आ, जो ब्रह्म सरोवर है वहाँ पे पब्लिक फैसिलिटी पहले से भी बहुत है और हम भी वहाँ प्रोवाइड कराने का प्रयास है।
2014 में लोकसभा चुनाव से पूर्व नरेंद्र मोदी आए थे राजकुमार सैनी के समर्थन में। उस समय थीम पार्क में रैली आयोजित की गई थी, पच्चीस हजार कुर्सियों की व्यवस्था की गई थी। जिस प्रकार की व्यवस्था आप बता रहे हैं तो उस हिसाब से मान सकते हैं कि ये काफी बड़ी रैली होने वाली है उस हिसाब से।
हाँ, जिस प्रकार का बदलाव लोगों में देखा जा रहा है, ऐसा बदलाव कभी और पहले नहीं दिया देखा गया है। और ये एक आंदोलन है, ये एक आगाज है, ये एक इंकलाब है जो इस वक्त आम आदमी पार्टी की तरफ पूरे देश में चल पड़ा है। अभी आप नज़र डालें तो तीन चार दिन पहले केरल में हमारी अरविंद केजरीवाल जी की रैली हुई, ऐतिहासिक रैली हुई, रिकॉर्ड रैली हुई, इतने लोग एक साथ वहाँ कभी इकट्ठा नहीं हुए। तो जहाँ पढ़े लिखे लोग, जागरूक लोग, समाज को आगे ले जाने वाले लोग हैं, वो शायद आम आदमी पार्टी की विचारधारा से जुड़ रहे हैं और शायद वो समय हरियाणा अब बदलेगा। हरियाणा जो हमारा टैगलाइन है वो शायद अब यहाँ फलीभूत होने जा रहा है।